वेल्कम फ्रेंट्स सर्म में आज हम आप लोगों को 9 MCQ टेस्ट की अपडेट देंगे जो अपकमिंग है टोटल 9 MCQ टेस्ट और आप लोगों से बिंती है कि आप ये सब डेट डाइडी में नोट करके राखीगा नहीं तो आप लोग भूल जाएंगे तो चलिए देखते हैं पहले कोर्स 501 के अभी यूनिट 1 का MCQ टेस्ट चल रहा है और वीक 4 में जो है यूनिट 2 का ये सीडूल्ट है 22nd February उसके बाद जो है वीक 5 में कुछ नहीं है वीक 6 में देखिए यूनिट 3 का MCQ टेस्ट है ये सीडूल्ट है 8th March उसके बाद वीक 7 में कुछ नहीं है वीक 8 में देखिए MCQ for unit 4 इसमें 8 questions है ये सीडूल्ट है 22nd March ये था 3 MCQ upcoming test है course 501 में अभी course 502 में चलिये इसमें unit 1 and unit 2 का MCQ टेस्ट हो गया unit 2 अभी चल रहा है वीक 3 में है वीक 3 में unit 3 का MCQ टेस्ट है ये 9th questions है इसमें 15th February को सीडूल्ट है तो course 502 में एक upcoming MCQ test है 15th February को अभी course course 503 में चलिये इसमें week 2 में एक MCQ टेस्ट चल रहा है नेक्स्ट जो है week 4 में week 4 में है course 502 का ये सीडूल्ट है 22nd February उसके बाद जो है week 5 में MCQ for all chapters 98 questions है 1st March को सीडूल्ट है उसके बाद week 6 में all chapters इसमें भी 98 questions है ये 8th March को सीडूल्ट है उसके बाद week 7 में MCQ for all chapters 98 questions ये 15th March को सीडूल्ट है और last में है week 8 MCQ for all chapters इसमें भी 98 questions है ये 22nd March को सीडूल्ट है तो course 503 में 5 MCQ टेस्ट है upcoming 502 में 1 total 6 and 501 में 3 total 9 MCQ टेस्ट है अभी upcoming तो ये सब डेट अब लोग डाइडी में नोट करके राखेगा और साई बक्त पर MCQ टेस्ट दीजिएगा थैंक्यू दोस्तों